मानसून के दस्तक देने के साथ ही हमारे यहाँ रात भर झमाझम बारिश शुरू हो गई। प्रकृति और पेड़ पौधे मानो अपने ही रंग में रंग गए हैं और इन ऊँचे पहाड़ों की और सूखी हुई टहनी में मानो जान आ गई है। तो आप भी अगर पेड़ पौधे लगाने के शौकीन हैं या फिर ख़रीदने के शौकीन हैं या फिर कटिंग को ग्रो करना चाहते हैं तो बरसात का सीज़न सबसे बेस्ट टाइम है। इस सीज़न में आप कोई भी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं, कोई भी प्लांट को ईजिली लगा के उसमें अच्छे रिजल्ट पा सकते हैं और इस टाइम में सक्सेस होने के ज़्यादा चांसेस हैं। आइए देखते हैं हमने जो कटिंग से ग्रो किया है उन पौधों को, पर उससे पहले जय Mata Rani friend, welcome back to my channel little life. Mata Rani की कृपा से आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। इस साल की बरसात में हमने जो पौधे लगाए हैं उसमें सबसे पहला नाम गुड़हल का है। गुड़हल एक खूबसूरत सा फ्लावर प्लांट होते हैं जिसमें सालों भर फ्लावरिंग आती है और आपको फ्लावर की कमी कभी नहीं होती है। तो इस प्लांट को आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। आप इसे गमले में भी ग्रो कर सकते हैं या और ज़मीन में भी। तो इसकी कटिंग इजीली लग जाती है। तो आप इसकी मोटी सी टहनी को पहले चुन लें, अच्छे से देख लें कि कौन सा कटिंग मोटा है और फिर इसे पेंसिल के साइज़ का कट कर लें। इसे आप कहीं भी ग्रो कर सकते हैं, ज़मीन में या फिर गमले में। लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना होगा कि जहाँ पे फुल सनलाइट इसको मिलती हो वहीं इसे प्लेस करें। तो मैं यहाँ एक बात और कहना चाहती हूँ, मैंने, मैं यहाँ पे जितने भी फ्लावर प्लांट के बारे में बात कर रही हूँ जो कि कटिंग से इजीली लग जाते हैं, सारे के सारे सन लविंग प्लांट हैं और परमानेंट होने के साथ साथ सालों भर फ्लावरिंग करेंगे। हमने इसे किस टाइप की मिट्टी में ग्रो किया है वो भी देख लेते हैं। तो अभी जैसे बारिश का सीज़न चल रहा है तो मिट्टी को वेल ड्रेन ही रखनी चाहिए जिसमें से अच्छे से पानी निकल जाती हो, यानी कि मिट्टी थोड़ी सैंडी, सैंड की मात्रा अधिक हो। तो मैंने यहाँ पे 50 परसेंट के करीब सैंड लिया है, जो रिवर सैंड है वो, और वर्मी कंपोस्ट मैंने थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट ही गार्डन सॉइल लिए हैं, और हड्डी का चूरा जिसे आप बोन मील कहते हैं, और फंगिसाइड भी लिए हैं। तो इस मिक्सचर को अच्छे से मिला लें और गमले में पहले फिल कर लें, और अगर हो सके तो मोटी वाली रेत भी ले सकते हैं जिससे कि फेंक दिया जाता है, जिससे हमारे प्लांट को अच्छी तरह से ऑक्सीजन मिलती रहेगी। तो मोटी वाली रेत जो होती है उससे मिट्टी आपस में चिपकेंगे नहीं और हवा पास होने की जगह रहेगी, और साथ ही पानी रुकने का चांसेस बहुत कम होंगे, जिससे हमारा प्लांट सड़ेगा गलेगा नहीं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर ले रही हूँ। तो कुछ इस प्रकार से आपको भी कट लगाना है। मिट्टी में लगाने से पहले मैं यहाँ पे एलोवेरा का जो जेल होता है वो लगा ले रही हूँ, लेकिन आप इसकी जगह हल्दी पाउडर या फिर कोई फंगिसाइड ही लगाइएगा, क्योंकि अभी बारिश का सीज़न चल रहा है तो बहुत ज़्यादा फंगस लगने का इसमें डर होता है। तो कोशिश करिएगा फंगिसाइड ही लगाने का। तो इस तरह से करके आप जो भी लगाना चाहते हैं आप वो लगा लें। और हाँ, एक बात तो मैं भूल ही गई, इस मौसम की खास बात ये भी है कि आपको कोई भी कटिंग में रूट एजेंट लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आप बिगनर्स हैं और पहली बार gardening करना चाहते हैं तो इस मौसम में जल्दी से शुरू कर दें। सारे कटिंग में फंगिसाइड लगाने के बाद मैंने मिट्टी में इसे प्रेस करके थोड़ा प्रेशर के साथ मैंने इसे डाल दिया है मिट्टी में। आप इसके इसको हॉल बना लेंगे कोई लकड़ी वगैरह से तो अच्छा होगा, क्योंकि नीचे इसके जो जहाँ से रूट्स आएँगे वहाँ पे इसमें प्रेशर नहीं पड़ेगा, जिससे हमारे कटिंग ख़राब नहीं होंगे। तो अभी तो बारिश हुई है तो पानी नमी है इसमें मिट्टी में, तो अच्छे से चले जा रहे हैं। और उंगली से फिर इस तरह करके उसके साइड में आप दबा दीजिएगा। और हाँ, मिट्टी में डालने के बाद कम से कम तीन चार दिन के लिए आप इसे शेड एरिया में ही रखिए। और कुछ दिनों के बाद का देखिए, मैंने इस गमले में भी लगाए थे तो ये इस तरह से इसके पत्ते निकल गए हैं। और दूसरे जो प्लांट है जो कि कटिंग से इजीली लग जाते हैं वो है कनेर के। तो कनेर का पौधा मैं आपको नहीं, नहीं दिखा पाई और ना ही कट करते टाइम आपको दिखाई, लेकिन इसमें देखिए इसमें भी पत्ते आ गए हैं और अब इसमें कलियां बनना भी स्टार्ट हो जाएंगी। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं और इसे मैंने भगवान जी को चढ़ाने के लिए लगाए थे, लेकिन इस बार से इस फ्लावर को बैन कर दिया गया है क्योंकि केरल में कुछ हादसा हुआ था, आप सबों को पता होगा, तो इसलिए मैं इस पे उतना ध्यान नहीं दे रही हूँ। इसे भी कनेर बोला जाता है। अगर आप सबों को दूसरा नाम पता है तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, लेकिन आ, मैं इसे कनेर के नाम से ही जानती हूँ। और इसके फ्लावर भी येलो वाइट कलर के मटमैला कलर में आते हैं। तो मेरे पास जो है वो येलो कलर का है और इसका बड़ा सा पेड़ था तो इसे मैंने अभी कटवाया है। और इसके ये कटिंग से और बीज से दोनों से लग जाते हैं, तो आप इसे भी लगा सकते हैं इस मौसम में। और ये जहाँ पे बड़ा सा पेड़ होगा वहाँ पे बहुत सारे बीज गिरे होते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारा पौधा भी निकलता है। तो उस पौधा को आप अपने गमले में या फिर ज़मीन में कहीं भी लगा सकते हैं। तो मैंने एक और छोटा सा प्लांट ग्रो किया है जो कि बीज से किया है और ये देखिए ये इतने बड़े हो गए हैं।
तो आइए अब तीसरा प्लांट देख लेते हैं, जो मेरा बोगनविलिया है, खूबसूरत सा दिखने वाला फ्लावर प्लांट जो आपके पास हमेशा रहेंगे, परमानेंट प्लांट है ये, सालों भर आपके गार्डन में खिलते रहेंगे। और ये कटिंग से भी इजीली लग जाते हैं। तो कटिंग से लगाने के लिए आपको मिट्टी को हमेशा मैंने जो बताया है उसी टाइप से बनाने होंगे मिट्टी। आ, मैं अपने एक्सपीरियंस से आ, इस तरह की मिट्टी बनाने का बता रही हूँ क्योंकि क्योंकि इसमें रूट बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो कोशिश कीजिएगा इसी टाइप की मिट्टी बनाने की। तो आइए इसे देख लेते हैं पहले मैंने आ, कटिंग से कैसे लगाए हैं। तो छोटी सी कटिंग मैंने ली है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है और आ, थोड़ा पतला ही कटिंग है क्योंकि ये वाला पौधा थोड़ा आ, उतना घना नहीं था और दूसरा पौधा में फ्लावर थे, इसलिए मैं आ, नहीं मैंने नहीं कट किया। और कटिंग करने के बाद मैंने उसमें फंगीसाइड लगा दिए हैं और बस प्रेशर के साथ मिट्टी में डाल दिया है। और कुछ दिनों का अपडेट ये देखिए, ये इसमें पत्ते आ गए हैं। और अब चौथा प्लांट भी देख लेते हैं। तो चौथा प्लांट ये है मेरा मोगरा का, जिसे हमारे यहाँ देसी भाषा में बेली भी कहा जाता है। तो ये है मेरा बेली का पौधा और ये ज़मीन पे लगा हुआ है और गेट के पास लगा हुआ है। तो देखिए काफ़ी इसमें फ्लावर आए हैं और बहुत ही खुशबूदार फ्लावर होते हैं इसके और खूबसूरत भी होते हैं। आप इससे गजरा वगैरह बना सकते हैं। तो ये भी कटिंग से बहुत जल्दी लग जाते हैं। तो आप इसके कोई भी टहनी को कट कर लीजिए। मैं तो यहाँ हाथ से अभी तोड़ ले रही हूँ, बाद में मैं इसे कट कर लूँगी क्योंकि आ, मैं जब नीचे गई थी तो वहाँ पे कुछ था नहीं मेरे पास, तो मैंने इसे हाथ से ही तोड़ लिया और ऊपर आके मैं उसे कट कर लूँगी क्योंकि मैं इसे गमले में ग्रो करने वाली हूँ। तो आ, कुछ इस तरह से करके मैंने इसे तोड़ लिया है। तो ये देखिए मैंने इसे पहले ग्रो किया है, लेकिन आपको अभी मैं आ, दिखा देती हूँ। मैं इसे कट करके लगाऊंगी। तो हमने इसे कट कर लिया है। अब कोई भी फंगिसाइड इसमें लगा लीजिए। उसके बाद जिस तरह सारे प्लांट को मैंने, जिस तरह सारे टहनी को मैंने प्रेशर के साथ मिट्टी में लगा दिया है, सिंपली इसको भी वैसे ही लगा देना है। और फिर उंगली की हेल्प से चारों तरफ उसके दबा दीजिए मिट्टी को, ताकि हमारा जो कटिंग है वो हिले ना और अच्छे से ग्रो कर जाए। वैसे तो बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो कटिंग से बहुत इजीली लग जाते हैं, लेकिन मैं यहाँ बात कर रही हूँ जो कि परमानेंट भी रहे और सालों भर फ्लावरिंग करे उस प्लांट के बारे में। तो इस लिस्ट में अगला नाम है यूफोर्बिया की। तो यूफोर्बिया मिली एक बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावर प्लांट होता है जिसमें कि कांटे होते हैं। मैंने इस इसके बारे में एक वीडियो भी बनाई है, आप मेरे चैनल पे जाके देख भी सकते हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होते हैं जो कि कटिंग से लग जाते हैं। तो आइए पहले इसे कट कर लेते हैं। और इसकी भी खास बात यह है कि ये छोटे से पॉट में भी इजीली ग्रो कर जाता है। तो मेरे पास छोटे छोटे इस टाइप के कंटेनर थे प्लास्टिक के तो आ, सब में मैंने यूफोर्बिया लगा दिए हैं। और इसके लिए भी मिट्टी सेम ही चाहिए जिस तरह मैंने सबसे पहले आपको बना के दिखाया सेम उसी टाइप की मिट्टी इसमें भी बनाई है क्योंकि अभी बारिश का सीज़न चल रहा है और पानी हमें रुकने नहीं देना है अपने पॉट में। तो आइए इसे मिट्टी में अब लगाते हैं। तो लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटी सी लकड़ी का हेल्प लिया है और लकड़ी से हॉल बना के उसके बाद मैंने इसको डाला है। तो आप भी कुछ इस तरह से करिए ताकि हमारा जो प्लांट है, जो कटिंग है, वो डैमेज ना हो। तो फ्रेंड, मेरी ये वीडियो आपको कैसे लगी और थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन की घंटी को टच करिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। Thank you and bye.